इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Ramisave 2.5 Capsule व्यापक रूप से हाई ब्लड प्रेशर और हार्ट फेल के इलाज के लिए उपयोग किया जाता है और यहाँ तक कि दिल का दौरा पड़ने के बाद भी इसे दिया जा सकता है। यह हार्ट अटैक या स्ट्रोक होने की संभावनाओं को भी कम करता है। Ramisave 2.5 Capsule को अकेले या किसी अन्य दवा के साथ में दिया जा सकता है। इसे खाली पेट या भोजन के साथ लिया जा सकता है। अधिक फायदे के लिए इस दवा को प्रत्येक दिन एक ही समय पर लेना चाहिए। अगर आपको बेहतर महसूस होने लगा है या फिर भले ही आपका ब्लड प्रेशर भी नियंत्रित हो जाता है तो भी इसे नियमित रूप से लेना जारी रखना आवश्यक है। हाई ब्लड प्रेशर वाले अधिकांश लोग कोई लक्षण नहीं महसूस करते हैं, लेकिन अगर आप इस दवा को लेना बंद कर देते हैं तो आपकी स्थिति और भी खराब हो सकती है। यह व्यापक रूप से इस्तेमाल की जाने वाली दवा है और लंबे समय तक इसका सेवन करना सुरक्षित माना जाता है। आप अपनी जीवनशैली में कुछ बदलाव करके भी अपने ब्लड प्रेशर को कम कर सकते हैं। इनमें नियमित व्यायाम, वजन घटाना, धूम्रपान नहीं करना, शराब का सेवन कम करना और आपके डॉक्टर द्वारा दी गई सलाह के अनुसार आपके आहार में नमक की राशि को कम करना शामिल हो सकता है। इस दवा के सबसे सामान्य साइड इफ़ेक्ट में चक्कर आना या सुस्ती आना, सिर दर्द, सूखी खांसी, थकान, मिचली आना, उल्टी, डायरिया, पेट दर्द और ब्लड प्रेशर कम होना शामिल हैं। इनमें से अधिकांश अस्थायी होते हैं और समय के साथ सही हो जाते हैं। अगर आप साइड इफ़ेक्ट से परेशान हैं या इनमें कोई सुधार होता दिखाई नहीं देता है तो अपने डॉक्टर से बात करें। अगर आपको किडनी या लिवर से संबंधित कोई बीमारी है तो इस दवा का सेवन करने से पहले डॉक्टर की सलाह लें। गर्भवती महिलाओं और स्तनपान कराने वाली माताओं को भी इसका सेवन करने से पहले डॉक्टर की सलाह लेनी चाहिए। इस दवा का सेवन करने के दौरान डॉक्टर नियमित रूप से आपका किडनी फंक्शन, ब्लड प्रेशर और खून में पोटेशियम लेवल की जांच कर सकते हैं। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।